हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GENUINE CLASSES में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। BSTC result 2023 कब तक जारी होगा, इसको लेकर लगातार आपके सवाल आ रहे हैं, कमेंट आ रहे हैं, सर रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा। तो पूरी डिटेल में आपको बताने वाला हूं कि इस दिन आपका रिजल्ट आएगा और इसके अलावा आगे की प्रोसेस क्या होगी, कितने नंबर वालों का सिलेक्शन होगा, कट ऑफ पे भी हम चर्चा करेंगे। तो एंड तक आपको वीडियो को जरूर देखना है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। BSTC result की अगर हम बात करें दोस्तों, तो आप सभी को पता है आपकी जो एग्जाम है कब हुई है, 28 अगस्त को आपका पेपर हुआ है और आज 14 सितंबर हो गया है। अब जो अपडेट सामने आ रही है उसके अकॉर्डिंग ये है कि आपका जो रिजल्ट है कब तक जारी हो जाएगा। तो यहां पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपका रिजल्ट 20 तारीख तक यानी 20 सितंबर तक आपका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। तो प्री डीएलएड यानी जो आपका बीएसटीसी है इसका रिजल्ट 20 तक आ जाएगा और नया सेशन जो है आपका नवंबर में शुरू हो जाएगा। पिछले साल मार्च से शुरू हुआ था, इस बार तो बहुत पहले यानी नवंबर में ही आपका शुरू हो रहा है। सारी बातें इन्होंने दे रखी हैं। रामस्वरूप जांगिड़ जी हैं जो आपके पंजीयक हैं शिक्षा विभागीय परीक्षा राजस्थान बीकानेर के, इनका कहना है कि प्री डीएलएड परीक्षा का रिजल्ट 20 सितंबर तक जारी करने की संभावना है, यानी 20 सितंबर से पहले ही आ जाएगा। तो आज 14 सितंबर है, इन 4-5 दिन में आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है। अब इसके अलावा इन्होंने क्या कहा है कि डीएलएड पाठ्यक्रम का सेशन समय पर शुरू हो सके, इसलिए हम जो है हरसंभव तैयारी कर रहे हैं और प्रयास भी कर रहे हैं। अब देखिए, पिछले साल प्रवेश नहीं मिलने वालों को फीस की रिफंड वापस हो जाएगी, वो तो कोई दिक्कत नहीं है। डीएलएड में प्रवेश के लिए एक सीट पर 22 अभ्यर्थियों में प्रतिस्पर्धा, यानी एक सीट पर 22 लोगों में कंपटीशन है। अब देखिए 22 स्टूडेंट हैं और 22 में से एक को सीट मिलेगी, यानी एक सीट पर 22 लोगों के बीच में क्या है, कंपटीशन होने वाला है। अब टोटल कितने स्टूडेंट हैं और टोटल सीट कितनी है मैं आपको बता देता हूं। देखिए यहां पर इन्होंने लिखा है कि पिछले साल प्री डीएलएड परीक्षा में करीब पांच लाख आपके पांच लाख तैंतीस हजार जो अभ्यर्थी हैं वो शामिल हुए थे, जबकि इस बार जो है संख्या 5,70,000 के करीब है, यानी 5,70,000 आपके स्टूडेंट यहाँ पर एग्जाम में बैठे हैं, ठीक है ना, इतने स्टूडेंट आपके एग्जाम में बैठे हैं। और इसके अलावा, इसके अलावा ये बता रहे हैं कि सामान्य वर्ग में 600 नंबर में से 390 से 400 के बीच में यहाँ पर नंबर लाने पड़ेंगे। तो कट ऑफ पे तो अभी चर्चा करेंगे, इंतजार करो, पहले मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि एक सीट पर 22 लोगों का यहाँ पर कॉम्पिटिशन है। कितने एग्जाम में बैठे हैं इस बार, तो 5,70,000 लोग इस बार एग्जाम में बैठे हैं 2023 के अंदर। क्लियर है क्या? अब देखिए फॉर्म कितने गए थे, फॉर्म गए थे आपके यहाँ पर, फॉर्म गए थे 6,18,000। अब 6,18,000 में से जो एग्जाम दी है वो कितनों ने दी है, 5,70,000 ने एग्जाम दी है, ठीक है। आप सभी को पता है जो बीएसटीसी होता है वो 2 वर्षीय डीएलएड कोर्स होता है जो आपके शिक्षक बनने के लिए होता है। अगर आप थर्ड ग्रेड टीचर बनना चाहते हैं लेवल फर्स्ट के तो उसके लिए होता है। रिजल्ट जारी होने के बाद काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है उसके लिए 377 डीएलएड कॉलेज की 25,000 सीटों पर प्रवेश दिया जाएगा। कॉलेज कितनी है पूरे राजस्थान में, इन्होंने बता दिया कि राजस्थान के अंदर जो कॉलेज है आपके बीएसटीसी की वो है 377, वैसे 372 है लेकिन ऊपर नीचे होती रहती है, काफी की मान्यता रद्द हो जाती है, काफियों को मान्यता मिल जाती है, तो 4-5 ऊपर नीचे चलती रहती है हर साल, ठीक है। अब इन आपके 377 कॉलेज में पच्चीस हजार सीट है। कितनी हजार सीट है? पच्चीस हजार, साढ़े पच्चीस हजार सीट है, बस इतनी ही सीट है। अब इसमें आपके सरकारी सीट भी आ गई, इसमें आपके प्राइवेट भी आ गई। सरकारी मतलब जो डाइट कॉलेज हैं, जो खुद डाइट की कॉलेज हैं, सरकारी हैं, उनकी भी सीट है, जो प्रत्येक जिले में लगभग एक एक है, और इसके अलावा बाकी सब आपके प्राइवेट कॉलेज हो जाएंगे। सबको मिलाकर यहाँ पर पच्चीस हजार सीट है टोटल, ठीक है। यानी यानी पांच लाख सत्तर हजार जिन्होंने एग्जाम दिए उनमें से मात्र पच्चीस हजार को ही कॉलेज अलॉट होगा, पच्चीस हजार का ही सिलेक्शन होगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। देखो डीएलएड कॉलेज की पच्चीस हजार सीटों पर प्रवेश दिया जाएगा और दरअसल पिछले साल भी यहाँ पर विलंब होने, तो ये सारी बातें अपने काम की नहीं है, जो काम की बातें थी मैंने आपको बता दी है। अब जो काम की बातें हैं वो है कट ऑफ, ठीक है। कट ऑफ की हम लोग बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? कट ऑफ की। देखिए भाई, यानी जो आपका बीएसटीसी एस की कट ऑफ क्या रहेगी 2023 की, यानी आपका जो स्कोर कार्ड जारी होगा, अब जो 20 तारीख को जो आपका रिजल्ट आ रहा है उसमें आपका जो स्कोर कार्ड जारी होगा तो कितने मार्क्स पे आपको कॉलेज मिलने के चांसेस हैं और आपको काउंसलिंग करवा लेनी है। देखो, अगर मैंने आपको बताया था, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, वैसे मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है बहुत सारी, लेकिन मैं मोटा मोटी बता रहा हूं आपको यहाँ पर, है ना। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं और आपके 390 नंबर हैं, और इतना ही अखबार में भी आया है, न्यूज़पेपर में तो मेरे से बाद में दिया है भैया, हम तो न्यूज़पेपर से पहले चलते हैं, ठीक है ना। हो सकता है हमको देखकर न्यूज़पेपर में दिया हो। तो 390 यहाँ पर मार्क्स हैं 600 में से, तो चांसेस हैं कॉलेज मिल जाएगी। मुझे कॉल भी आ रहे हैं रोजाना, आज सुबह ही आया था, सर तीन सौ सतहत्तर हैं, ओबीसी हूँ, क्या कॉलेज मिल जाएगी? तो मैंने सोचा एक वीडियो बना देते हैं वापस से। देखो जनरल कैटेगरी अगर हम मेल की बात करें 390 के आसपास आपके चांसेस हैं। अगर आप फीमेल हैं तो भैया 15-20 नंबर कम कर लो, 15-20 नंबर कम कर लो, इससे ज्यादा फर्क नहीं आएगा, ठीक है ना। अगर हम बात करें यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की, अगर ओबीसी कैटेगरी की बात करें, ओबीसी को कितना चाहिए, तीन सौ चौरासी या पिचासी मार्क्स अगर आपके बन रहे हैं और आप मेल है तो आपके चांसेस है कि आपको कॉलेज मिल जाएगी। जनरल की आपके 390 मेल, 15-20 नंबर कम करोगे तो फीमेल इतनी कट ऑफ हो जाएगी, क्लियर। और ओबीसी की बात करें तीन सौ चौरासी मार्क्स हैं मेल के और 10-15 नंबर कम कर लो तो फीमेल की इतनी कट ऑफ रहेगी। अगर हम दोस्तों यहाँ पर बात करें एससी कैटेगरी की, तो एससी कैटेगरी के मैंने आपको बताए थे कि अगर आपके यहाँ पर मार्क्स आ रहे हैं एससी कैटेगरी तीन सौ पैंसठ के आसपास अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं, तीन सौ पैंसठ तीन सौ सत्तर मार्क्स बन रहे हैं और आप मेल हैं एससी कैटेगरी में, तो आपके चांसेस हैं कि आपको कॉलेज मिल जाएगी। वहीं मोटा मोटी मैंने आपको बताया था एस, एसटी कैटेगरी के अंदर मैंने आपको बताया था कि अगर आपके 355 या 360 के बीच में आपके मार्क्स हैं तो आपके भी चांसेस हैं, और अगर आप मेल हैं तो यहाँ पर कॉलेज मिल जाएगी आपको। तो इतने मार्क्स तो अगर बन रहे हैं तो बेफिक्र रहें। इनसे कम भी मार्क्स अगर आपके बन रहे हैं, मान लीजिए किसी के 380 आ रहे हैं जनरल में या 370 आ रहे हैं, तो भैया काउंसलिंग करवा लेना, क्योंकि इस बार क्या हुआ है, वैसे स्टूडेंट तो पिछले साल से ज्यादा बैठे हैं, लेकिन इस बार क्या हुआ है, आपका जो यहाँ पर टीचिंग एप्टीट्यूड है उसमें क्या हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड में अब आपको पूरे पूरे मार्क्स नहीं मिलते। अगर आपने सही किया है तो ही मार्क्स मिलेगा, गलत किया है तो मार्क्स आपका कट जाएगा, जीरो मिलेगा। उसमें ऐसा नहीं है कि भाई आपने गलत कर दिया तो भी आपको दो नंबर मिल गए, एक नंबर मिल गए, और पूरा सही किया तो तीन नंबर मिल गया, ऐसा नहीं है।
सही किया है तो तीन नंबर और गलत किया है तो ज़ीरो नंबर। तो ये वाला सिस्टम है। बाकी सबको ऐसा लगता है जब पेपर दे के आते हैं, अब पेपर तो मिला नहीं है तो सबको ऐसा लगता है मेरे इतने सही है, मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, लेकिन इतनी कट ऑफ़ नहीं जाती है। जो कट ऑफ़ जाएगी एक्चुअली वही आपके सामने है। ये अप्रोक्सीमेटली मैंने आपको बता दी है, एक्सपेक्टेड है, ये मेरे अनुसार है, इसमें अगर ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इतना तो रहेगा। जनरल तीन सौ नब्बे मेल और फीमेल तो पंद्रह बीस नंबर कम कर लेना, ओबीसी तीन सौ चौरासी के आसपास, एससी तीन सौ पैंसठ और एसटी तीन सौ पचपन। अब जो एमबीसी है, जो एसबीसी है, वो अपना देख लेना, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, वो डिटेल में आप लोग देख लेना। अब हम बात कर लेते हैं कि आगे की प्रोसेस क्या है। भैया आपका स्कोर कार्ड आ गया, मतलब आपका यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा कि 20 सितंबर तक, 20 सितंबर तक आपका यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, रिजल्ट आएगा, ठीक है ना। 20 सितंबर तक आपका रिजल्ट आ गया बीएसटीसी का, चलो ठीक है। उसके बाद रिजल्ट जब आएगा तो एक मार्कशीट मिलेगी, उसमें आपका जो स्कोर कार्ड है, जो आपका स्कोर कार्ड है ये दोस्तों जारी हो जाएगा। अब स्कोर कार्ड आपका जारी हो गया, उसके तहत ही स्कोर कार्ड के द्वारा ही आप जो है यहाँ पर काउंसलिंग करवाएँगे। क्या करवाएँगे? काउंसलिंग करवाएँगे। ये बात आपको ध्यान रखनी है, काउंसलिंग आपको करवा लेनी है। काउंसलिंग के लिए आपको तीन हजार का यहाँ पर चालान जनरेट होगा। कितने हजार का दोस्तों? तीन हजार का आपका जो चालान है वो जनरेट होगा, ठीक है ना। तीन हजार आपको जमा कराने पड़ेंगे, उसके बाद में आपको आपकी काउंसलिंग की रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और उसके बाद में कॉलेज फिल करनी पड़ेगी, और ऑल rajasthan करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो और वो करना भी पड़ेगा, ठीक है। तो वो हो गया। उसके बाद फिर आपका काउंसलिंग की रिजल्ट आएगी, यानी काउंसलिंग का रिजल्ट आएगा, इसका मतलब ये है कि आपको पता लग जाएगा कि आपका एडमिशन होने वाला है नहीं होने वाला, आपको कॉलेज अलॉट हुई है या नहीं हुई है। तो अलॉटमेंट लिस्ट आएगी आपकी, क्या आएगी दोस्तों? अलॉटमेंट लिस्ट यहां पर जारी होगी। अब अलॉटमेंट लिस्ट जारी होगी, उसके बाद में क्या होगा, उसके बाद में आपको कंफर्म हो जाएगा कि एडमिशन हुआ है नहीं हुआ है, कॉलेज मिली है नहीं मिली है। अगर कॉलेज मिल गई, अगर आपको अलॉटमेंट में कॉलेज मिल जाती है, उसके बाद आपका जो एडमिशन प्रोसेस है, उसके बाद जो आपका एडमिशन प्रोसेस है वो आपका दोस्तों शुरू हो जाएगा। अब जो एडमिशन प्रोसेस है उसमें आपको बाकी की जो फीस है आपकी वो जमा करानी है, जितनी भी आपकी फीस लगने वाली है, और आपकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो इसी दौरान होंगे। आपके यहाँ पर अलॉटमेंट के दौरान ही आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, या तो आपको ऑनलाइन सबमिट करने पड़ेंगे, अपलोड करने पड़ेंगे, और ऑफलाइन भी उनकी दो सीट बनाकर फोटोकॉपी की कॉलेज में लेके जानी पड़ेगी जो आपको संबंधित कॉलेज मिल रहा है। तो ये पूरा प्रोसेस रहने वाला है। तो इस पर तो हम बाद में बात कर लेंगे जब आपका स्कोर कार्ड आ जाएगा। अभी जो बच्चे के मन में जो डाउट है, सर कॉलेज मिल जाएगी क्या, मेरे इतने नंबर हैं, नहीं तो मैं किसी और की तैयारी करूं। अब ऐसा तो है नहीं कि भाई पांच लाख सत्तर हजार को कॉलेज मिल जाएगी, कॉलेज तो पच्चीस हजार को मिलने वाली है, तो लगभग इतने मार्क्स हैं तो आप बेफिक्र रहो। अगर इनसे कम बन रहे हैं आपके, तो आपके पास में समय खराब करने का यहाँ पर जो है कोई भी वो नहीं है मौका, क्योंकि समय का सदुपयोग करो। नौकरी बैच हमने लॉन्च किया है, इसमें rajasthan के अंदर जो CET आने वाला है और CET आपको देना ही पड़ेगा।
ऐसा तो है नहीं कि आप डीएलएड कर लेंगे, BSTC कर लेंगे तो आप नौकरी लग गए। आपको नौकरी लगने के लिए हर एग्जाम से गुजरना पड़ेगा। जैसे अगर आप शिक्षक भर्ती में जाना चाहते हैं तो आपको रीट प्री देना पड़ेगा। अगर आपको rajasthan की जनरल कंपटीशन में भर्ती होना है, आपको PATWAR में जाना है, LDC में जाना है, rajasthan पुलिस कांस्टेबल में जाना है, तो आपको CET देना पड़ेगा। CET 12वीं स्तर का भी होता है और ग्रेजुएशन लेवल का भी होता है। तो नौकरी बैच में हम कंप्लीट यहाँ पर CET की तैयारी करवा रहे हैं, LDC की तैयारी कर रहा, करवा रहे हैं, rajasthan पुलिस कांस्टेबल और PATWAR की तैयारी करवा रहे हैं। सबसे पहले आपको genuine classes APP को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। उसके बाद में यहाँ पर जो है आपको क्या करना पड़ेगा, डाउनलोड कर लिया, स्टोर पे गए और नौकरी बैच आपने देखा, नौकरी बैच पे क्लिक कर दिया, बाय now कर दिया। अभी जो प्राइस है यहाँ पर नौकरी बैच की वो है आठ सौ उनचास रुपये मात्र 15 सितंबर तक। तो हमने ऑफर दे रखा है शुरुआती बच्चों के लिए, नए बच्चों के लिए कि 15 सितंबर तक अगर आप कोर्स को परचेज करते हैं तो मात्र आठ सौ उनचास रुपये में आपको कोर्स मिलेगा। बस आपको यहाँ पर कोड क्या लगाना है, फर्स्ट 400 कोड लगाना है। उसके बाद में यानी 16 सितंबर को आपके कोर्स की प्राइस वापस से नौ सौ निन्यानवे हो जाएगी। दो साल की वैलिडिटी है कोर्स की, दो साल तक आपको हम लोग यहाँ पर मेंटर मतलब मेंटरशिप करेंगे। इसके अलावा कोर्स बहुत जल्दी आपका कंप्लीट करवा दिया जाएगा। सारी सब्जेक्ट को बेस्ट फैकल्टी पढ़ा रही है, आपको पीडीएफ, नोट्स, टेस्ट सीरीज हर चीज आपको मिलेगी और लाइव डाउट सेशन भी आपके होंगे। तो जिन विद्यार्थियों ने BSTC exam दिया था उनके कम मार्क्स बन रहे हैं, तो आप ऐसे मत सोचो मेरा आ जाएगा मेरा नहीं आएगा। जिनका आना है उन्हीं का आएगा। जो कट ऑफ मैंने बताई है उसके आसपास ही कट ऑफ जाएगी और जिनके कम नंबर है वो इन नंबर पे कॉल कर लो और नौकरी बैच को ज्वाइन कर लो। इसीलिए आप, मैं बता रहा हूं ना, अगर आपने तैयारी की तो आप rajasthan में नौकरी लगेंगे और जो आपके दोस्त हैं जिनका डीएलएड में होगा उनसे पहले लगेंगे, बता देता हूं मैं आपको, अगर आपने सच में मेहनत की तो, ठीक है ना। तो ये सभी आपकी जानकारी आपके लिए है और इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।